नमस्कार, आप सभी का स्वागत है कक्षा नौवीं विषय विज्ञान अध्याय तीन परमाणु एवं अणु। प्यारे भैया बहनों, वैज्ञानिक लवाइजिए एवं जोसेफ एल प्राउस्ट ने रासायनिक संयोजन के दो महत्वपूर्ण नियम दिए थे, जिसमें से पहला नियम उन्होंने दिया dravyaman sanrakshan ka niyam और दूसरा नियम दिया था स्थिर अनुपात का नियम। इन दोनों नियमों को इस वीडियो में हम समझने वाले हैं, आप मेरे साथ में अंत तक जुड़े रहिए। dravyaman sanrakshan ka niyam या फिर dravyaman sanrakshan ka niyam किसे कहते हैं, इसको इस वीडियो में हम समझने वाले हैं। उससे पहले जान लेते हैं कि इस नियम का प्रतिपादन किसने किया था या फिर ये नियम किसने दिए थे। वैज्ञानिक आंतवा एल लवाइजिए ने रासायनिक संयोजन के दो महत्वपूर्ण नियम दिए थे। क्या नाम है? आंतवा एल लवाइजिए। और इसके बाद में इनके साथ में एक और वैज्ञानिक थे लवाइजिए एवं जोसेफ एल प्राउस्ट ने बहुत अधिक प्रायोगिक कार्यों के पश्चात रासायनिक संयोजन के निम्नलिखित दो नियम दिए। दो नियम दिए थे, एक तो dravyaman sanrakshan ka niyam दिया था और एक स्थिर अनुपात का नियम दिया था। तो इन दोनों वैज्ञानिकों ने इस पर कार्य किया था, लवाइजिए एवं जोसेफ एल प्राउस्ट। तो चलिए अब हम द्रव्यमान संरक्षण के नियम को समझ लेते हैं। द्रव्यमान संरक्षण के नियम के अनुसार किसी रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान का न तो सृजन किया जा सकता है और न ही विनाश किया जा सकता है। यह है dravyaman sanrakshan ka niyam, यानी कि कोई भी रासायनिक अभिक्रिया हो रही है उसमें जो पदार्थ हमने लिया है उस पदार्थ का कुछ न कुछ द्रव्यमान तो होगा। एक से ज़्यादा पदार्थ हम लेते हैं तो उस रासायनिक अभिक्रिया के होने के पश्चात द्रव्यमान न तो नया द्रव्यमान बनता है, न ही द्रव्यमान वहाँ से गायब होता है। स्पष्ट लिखा है कि द्रव्यमान का न तो सृजन किया जा सकता है और न ही द्रव्यमान का विनाश किया जा सकता है। रासायनिक संयोजन का एक नियम है स्थिर अनुपात का नियम, जो वैज्ञानिक जोसेफ एल प्राउस्ट और लवाइजिए ने दिए थे, प्रतिपादित किए थे। तो चलिए इस नियम को समझ लेते हैं। लवाइजिए एवं अन्य वैज्ञानिकों ने इस बात पर प्रकाश डाला कि कोई भी यौगिक दो या दो से अधिक तत्वों, ये जो उत्तर है यहाँ से प्रारंभ हो रहा है ये नियम कि कोई भी यौगिक दो या दो से अधिक तत्वों से निर्मित होता है, इस प्रकार प्राप्त यौगिकों में इन तत्वों का अनुपात निश्चित होता है। यानी कि यौगिक कैसे बनता है, तत्वों के मिलने से यौगिक बनता है। तो कोई भी यौगिक दो या दो से अधिक तत्वों से मिलकर बना होता है या फिर उनसे निर्मित होता है। और इस प्रकार जो यौगिक जो बनते हैं, इन तत्व, इन यौगिकों में जो तत्व रहते हैं उनका अनुपात जो है फिक्स रहता है, स्थिर रहता है, चाहे इसे किसी भी स्थान से प्राप्त किया गया हो या फिर इसे किसी ने भी बनाया हो। मान लीजिए सीधी सी बात है कि जल बनाया गया है, जल में दो चीज़ें होती हैं, एक हाइड्रोजन होता है और दूसरा ऑक्सीजन होता है। तो इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात जो है वो एक अनुपात आठ फिक्स होता है, यानी कि हाइड्रोजन जितनी मात्रा में हम लेंगे उसका आठ गुना ऑक्सीजन होना चाहिए। अगर ये अनुपात नहीं बैठता है तो फिर जल नहीं बन पाएगा। तो स्थिर अनुपात का नियम ये है कि जो यौगिक जो हैं दो या दो से अधिक तत्वों से मिलकर बने होते हैं और उन यौगिकों में तत्वों का अनुपात सदैव स्थिर रहता है, नियत रहता है, फिर चाहे वो यौगिक कहीं से भी प्राप्त किया गया।